हेलो फ्रेंड्स, मैं वैशाली लोधी और स्वागत करती हूं आप सभी का आपके ही अपने यूट्यूब चैनल Free Education पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लास्ट ट्वेल्व मंथ के Current Affairs की मोस्ट इंपॉर्टेंट 100 क्वेश्चन को पढ़ने वाले हैं। अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो Current Affairs आपके एग्जाम में बहुत ही बड़ा वेटेज रखता है। यहाँ से क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे ही जाते हैं। मेनली जो लास्ट ट्वेल्व मंथ का Current Affairs होता है, यहाँ से ही क्वेश्चन बनते हैं। तो हम आज के इस वीडियो लेक्चर में लास्ट ट्वेल्व मंथ की Current Affairs के इंपॉर्टेंट मोस्ट इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन है उनको पढ़ेंगे। तो आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना और वीडियो को लास्ट तक हमारे साथ में देखना, क्योंकि सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आज आपको इस एक ही वीडियो लेक्चर में कवर हो जाएंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरुआत कर लेते हैं नंबर फर्स्ट क्वेश्चन से। अंतरिक्ष यानी कि स्पेस में जाने वाले पहले भारतीय टूरिस्टर कौन बन गए हैं? तो दोस्तों, अंतरिक्ष में जाने वाले पहले भारतीय टूरिस्टर बन गए हैं गोपी चंद थोटाकुरा। अमेजॉन के संस्थापक जेफ बेजोस की कंपनी ब्लू ओरिजिन ने 19 मई 2024 को 6 लोगों को न्यू शेपर्ड रॉकेट से स्पेस भेजा है। इन छह लोगों में आंध्र प्रदेश के गोपी थोटाकुरा भी शामिल हैं। और दोस्तों, गोपी थोटाकुरा जो है ये स्पेस में बतौर टूरिस्टर बनकर जाने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। तो ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया है Static Gk और Current Affairs के दृष्टिकोण से। चलिए इस मिशन का नाम जान लेते हैं। तो मिशन का नाम क्या है? एन एस ट्वेंटी फाइव इस मिशन का नाम है। स्पेस रॉकेट का नाम भी आपको याद रखना है। न्यू शेपर्ड रॉकेट की मदद से इन्हें स्पेस में भेजा गया है। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स 2024 के अनुसार खुशहाल देशों में भारत की रैंकिंग क्या है? तो दोस्तों, वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स में भारत जो है 2024 में 126वें स्थान पर रहा है। वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स किसके द्वारा जारी किया जाता है? तो यूनाइटेड नेशंस के सस्टेनेबल डेवलपमेंट सॉल्यूशन नेटवर्क के द्वारा जारी किया जाता है। इस इंडेक्स में 2024 में 143 देशों में भारत 126वें स्थान पर है। 2023 की हम बात करें तो 2023 में भी हम 126वें स्थान पर ही थे। और इस इंडेक्स में जो फिनलैंड है दोस्तों, ये लगातार सातवीं बार दुनिया का सबसे खुशहाल देश बना है, यानी कि नंबर वन पर है। और आखिरी पायदान पर कौन है? तो ये अफगानिस्तान देश है 143वें नंबर पर। दूसरे नंबर पर डेनमार्क है, तीसरे नंबर पर आइसलैंड है और चौथे नंबर पर स्वीडन देश है। चलिए अब इसी क्रम का एक और क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, मानव विकास सूचकांक 2023-24 में भारत की रैंक क्या रही है? तो दोस्तों, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स की हम बात करें तो इसमें भारत 134वें स्थान पर रहा है 2023-24 में। मार्च 2024 में संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यानी कि यूएनडीपी के द्वारा मानव विकास सूचकांक को जारी किया गया और इस सूचकांक में एक सौ तिरानवे देशों को रैंकिंग दी गई थी और इसमें भारत जो है 134वें स्थान पर है। बात करें 2023 की तो 2023 में भारत 135वें स्थान पर था, एक अंक ऊपर खिसक कर भारत जो है एक स्थान पर आ गया है। टॉप तीन देश कौन से हैं? तो नंबर वन पर स्विट्जरलैंड है, दूसरे नंबर पर नॉर्वे और तीसरे नंबर पर आइसलैंड देश रहा है। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना के किस पोत को एंटी पायरेसी ऑपरेशन के लिए ऑन द स्पॉट यूनिट प्रशस्ति पत्र से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों हाल ही में आईएनएस शारदा जो है इसे ऑन द स्पॉट यूनिट प्रशस्ति पत्र से सम्मानित किया गया है। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन है। और जिस प्रकार से दोस्तों हम यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट 120 क्वेश्चन का सिलेक्शन पढ़ रहे हैं ना, अगर इसी प्रकार से आप पूरे साल के डिटेल Current Affairs को पढ़ना चाहते हैं, 5000 से ज़्यादा डिटेल एमसीक्यू को पढ़ना चाहते हैं या फिर महत्वपूर्ण टॉपिक वाइज Current Affairs को पढ़ना चाहते हैं, तो आप सभी के लिए बहुत ही बड़ी गुड न्यूज़ है। हमारे चैनल की Current Affairs की ई बुक लॉन्च हो चुकी है। इस ई बुक में आपके लिए जनवरी 2023 से अप्रैल 2023 तक का डेटा दिया जा रहा है, यानी कि पिछले एक साल से ज़्यादा का Current Affairs आपके लिए इस ई बुक में दिया जा रहा है। इसी के साथ में हम आपको बता देते हैं सामान्य विज्ञान की वस्तुनिष्ठ प्रश्न व्याख्या सहित जो ई बुक है ये भी लॉन्च कर दी गई है। इस ई बुक में रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के जितने भी प्रश्न हैं टॉपिक वाइज दिए गए हैं और व्याख्या के सहित में दिए गए हैं। और इसी प्रकार से आप सभी की डिमांड पर रामबाण Static Gk की ई बुक को भी लॉन्च कर दिया गया है। Static Gk की बुक में आपके लिए विश्व का भूगोल, भारत का भूगोल, भारत का इतिहास दिया है। इतिहास के तीनों पार्ट हैं, भारत का संविधान, भारतीय अर्थव्यवस्था, सामान्य विज्ञान और कंप्यूटर जीके के 5000 से ज़्यादा इंपॉर्टेंट ऐसे प्रश्न जो कि विगत 15 वर्षों में पूछे गए हैं, ऐसे क्वेश्चन का सिलेक्शन आपके लिए इस ई बुक में हमारे चैनल के द्वारा रखा गया है। यहीं से क्वेश्चन बार बार एग्जाम में रिपीट होकर पूछे जाते हैं। तो इन तीनों ई बुक की लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी गई है, या फिर आप एक नंबर नोट कर लीजिए छियानवे तीस बयासी चौरानवे चौंसठ। इस WhatsApp No पर कांटेक्ट करके आप ई बुक को तुरंत भी बाय कर सकते हैं, या फिर ई बुक को बाय कर लिया है, कोई भी दिक्कत परेशानी है, ई बुक डाउनलोड नहीं हुई है, कोई भी क्वेरी है तो इस WhatsApp No पर आप हमसे कांटेक्ट करें, आपको व्हाट्सएप पर तुरंत रिस्पॉन्स दिया जाएगा। चलिए अब हम हमारे सेशन की ओर लौटते हैं और बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। दोस्तों मैं आपके लिए एक और इंपॉर्टेंट चीज़ बताना चाहूँगी। ये जो वीडियो है ना आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा यूजफुल होने वाला है और बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार होने वाला है। क्यों? क्योंकि जितने भी क्वेश्चन है ना इनका जो सिलेक्शन मैंने किया है ना एक सीक्वेंस में किया है, जो प्रश्न एक दूसरे से रिलेट करते हैं उनको एक ही क्रम में रखा है, तो आपको पढ़ने में भी बहुत मजा आएगा। और सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है तो वीडियो को आपको बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, पूरा वीडियो देखना है। Current Affairs यहीं से पूछा जाएगा, इससे बाहर नहीं आएगा। चलिए हमारा क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक 2024 में भारत की रैंकिंग क्या है? तो अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक में भारत है बयालीसवें नंबर पर। 55 देशों को रैंकिंग दी गई थी, भारत बयालीसवें स्थान पर रहा है। 2023 में भी भारत बयालीसवें स्थान पर ही था।
इस साल कौन सा संस्करण है अंतर्राष्ट्रीय बौद्धिक संपदा सूचकांक का? तो ग्यारहवां संस्करण है और यह index US chambers of commerce के ग्लोबल इनोवेशन पॉलिसी सेंटर के द्वारा जारी किया जाता है। इस सूचकांक में टॉप तीन देश जो हैं, पहले नंबर पर संयुक्त राज्य अमेरिका यानी कि यूएसए है, दूसरे नंबर पर यूके है और तीसरे नंबर पर फ्रांस है। अपना भारत देश बयालीसवें नंबर पर है। भारत की रैंकिंग आपको बहुत अच्छे से याद रखनी है। चलिए अब कुछ और इंपॉर्टेंट सूचकांक को हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। तो विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2024 में भारत कौन से स्थान पर है? एक सौ उनसठवें स्थान पर है और टॉप पर कौन सा देश है? तो नॉर्वे देश जो है ये प्रथम स्थान पर है। अगर हम 2023 की रैंकिंग की बात करें ना, तो दोस्तों 2023 में अपना देश भारत जो है ये एक सौ इकसठवें नंबर पर था, अब एक सौ उनसठवें नंबर पर पहुंच गया है। इसके बाद में हम वर्ल्ड साइबर क्राइम इंडेक्स की बात करते हैं तो 2024 में भारत जो है ये दसवें नंबर पर है और टॉप पर यानी कि पहले स्थान पर कौन सा देश है? रूस है। इसके बाद में वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स जो है इसके अनुसार खुशहाल देशों में भारत एक सौ छब्बीसवें नंबर पर और टॉप पर कौन सा है? फिनलैंड देश है। आखिरी नंबर पर कौन है? तो हमने अभी डिस्कस किया था अफगानिस्तान जो है ये आखिरी पायदान पर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश का पहला बायोगैस से चलने वाला चार्जिंग स्टेशन कहाँ पर शुरू हुआ है? तो ये महाराष्ट्र के मुंबई में शुरू किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खेलो इंडिया विंटर गेम्स 2023 की पदक तालिका में कौन सा राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश पहले स्थान पर रहा है? तो जम्मू कश्मीर जो कि एक केंद्र शासित प्रदेश है, ये खेलो इंडिया विंटर गेम्स 2023 में पहले नंबर पर था। हम बात कर लेते हैं खेलो इंडिया विंटर गेम्स की, तो इनका आयोजन जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग में किया गया 10 से लेकर 14 फरवरी 2023 तक। प्रथम स्थान पर जम्मू कश्मीर रहा है कुल छिहत्तर मेडल के साथ में और दूसरे स्थान पर महाराष्ट्र रहा है कुल 27 मेडल के साथ में। चलिए इसी क्रम में नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स 2024 की पदक तालिका में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है? तो दोस्तों खेलो इंडिया यूथ गेम्स का ये छठवां संस्करण था और हम बात करें खेलो इंडिया यूथ गेम्स की पदक तालिका की तो महाराष्ट्र पहले नंबर पर रहा है यानी कि विजेता रहा है। बात करें खेलो इंडिया यूथ गेम्स की तो यह जो प्रतियोगिता है ये भारत में स्कूल और कॉलेजों के छात्रों के लिए एक राष्ट्रीय स्तर की खेल प्रतियोगिता है। इसका जो आयोजन है ये तमिलनाडु के चार शहर चेन्नई, त्रिची, मदुरई और कोयम्बटूर में किया गया था। उद्घाटन किया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। शुभंकर बनाया गया वीरा मंगाई वेलु नचियार के लिए। संस्करण मैंने बताया छठवां है और शीर्ष राज्य जो है ये महाराष्ट्र रहा है एक सौ अंठावन पदक के साथ में। महाराष्ट्र ने संतावन गोल्ड मेडल, 48 सिल्वर मेडल और तिरपन ब्रॉन्ज मेडल को जीत लिया है। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, ब्रिक्स शिखर सम्मेलन 2023 की मेजबानी किस देश ने की? तो दोस्तों 2023 में जो ब्रिक्स शिखर सम्मेलन हुआ था इसकी मेजबानी दक्षिण अफ्रीका के द्वारा की गई थी। पंद्रहवां संस्करण था। इसके बाद में सोलहवां संस्करण जो है ये आयोजित किया जाएगा 2024 में रूस में। दोस्तों जो पंद्रहवां संस्करण था इसमें एक इम्पोर्टेंट फैसला लिया गया था कि 1 जनवरी 2024 से ब्रिक्स में छह नए सदस्य देशों को शामिल किया जाएगा, लेकिन अर्जेंटीना ने ब्रिक्स में शामिल होने से इनकार कर दिया।
और सऊदी अरब, यूएई यानी कि संयुक्त अरब अमीरात, मिस्र, इथोपिया और ईरान, ये पांच सदस्य देश जो हैं ये ब्रिक्स का हिस्सा बन चुके हैं। तो इस प्रकार से ब्रिक्स में अब कितने सदस्य देश हो गए हैं? तो कुल 10 सदस्य देश हो गए हैं। इनकार किसने किया? अर्जेंटीना ने किया। यहाँ से Current Affairs के कई सारे क्वेश्चन बन सकते हैं, तो ये क्वेश्चन को डिस्कस करना भी इंपॉर्टेंट था और ये सभी फैक्ट भी आपको बहुत अच्छे से याद रखने हैं। तो याद रखिएगा ब्रिक्स में पहले से सदस्य देश कौन-कौन से थे? तो पहले सदस्य देश थे बी यानी कि ब्राज़ील, रूस, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका यानी कि दक्षिण अफ्रीका। पांच और नए सदस्य देश शामिल हुए हैं, सऊदी अरब, इसके बाद में संयुक्त अरब अमीरात, मिस्र, इथोपिया और ईरान। मना किसने कर दिया है? अर्जेंटीना ने किया है। ये सभी फैक्ट आपको याद रखने हैं। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, 19वें एशियाई खेल 2023 की पदक तालिका में भारत किस स्थान पर रहा है? दोस्तों 19वें एशियाई खेल जो है ये 2022 में आयोजित होने थे, लेकिन कोविड नाइन्टीन के कारण इनका जो आयोजन है ये वर्ष 2023 में किया गया और पदक तालिका में अपना देश भारत जो है ये चौथे स्थान पर रहा है। हम बात कर लेते हैं 19वें एशियाई खेल की, तो इनका जो आयोजन है चीन के हांगझोउ शहर में किया गया। 19वां संस्करण था ये और आदर्श वाक्य यानी कि जो मोटो है ये सदैव आगे यानी कि एवर ऑनवर्ड रखा गया था। पदक तालिका में पहला स्थान चीन का रहा है, दूसरा स्थान जापान का रहा है, तीसरा स्थान जो है ये साउथ कोरिया का और चौथा स्थान अपने भारत देश का रहा है। भारत देश का जो स्थान है ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको बहुत अच्छे से याद रखना है। भारत ने कुल 107 मेडल जीते हैं और पहली बार इतने ज़्यादा मेडल भारत ने जीते हैं एशियाई खेल में। अब हम बात कर लेते हैं कितने गोल्ड हैं, 28 गोल्ड हैं, सिल्वर मेडल है इसमें 38 और ब्रॉन्ज मेडल कितने हैं, 41 हैं, ये भी आपको याद रखना है। चलिए इसी क्रम में एक और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से बनेगा, चौथे पैरा एशियाई खेलों 2022 में किस देश ने सर्वाधिक पदक जीते हैं? तो जो पैरा एशियाई खेल हैं इनका आयोजन भी 2023 में किया गया, तो याद रखिएगा पैरा एशियाई खेलों में सर्वाधिक पदक जो है ये चीन ने ही जीते हैं। और दोस्तों इसमें दिव्यांग एथलीट जो है ना ये हिस्सा लेते हैं, आप नाम से ही समझ पा रहे होंगे एशियन पैरा गेम्स, पैरा यानी जो एथलीट लोग होते हैं ना उनके लिए इस्तेमाल किया जाता है। तो याद रखिएगा चौथे एशियन पैरा गेम्स जो है इनका आयोजन भी चीन के हांगझोउ शहर में किया गया 22 अक्टूबर से 28 अक्टूबर 2023 तक। चौथा संस्करण था और इसका आदर्श वाक्य रखा गया दिल मिलते हैं सपने चमकते हैं। चलिए हम पदक तालिका की बात कर लेते हैं, तो पहले स्थान पर चीन है, दूसरे नंबर पर ईरान है, तीसरे नंबर पर जापान और चौथे नंबर पर साउथ कोरिया है और अपना भारत देश जो है ये पांचवें नंबर पर है। कौन से नंबर पर है भारत? पांचवें नंबर पर है। तो याद रखिएगा भारत ने कुल 111 मेडल जीते हैं, जिनमें से 29 गोल्ड मेडल हैं, 31 सिल्वर मेडल हैं और ब्रॉन्ज मेडल कितने हैं, इक्यावन हैं। चलिए यहाँ पर नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हाल ही में इकहत्तरवीं मिस वर्ल्ड का खिताब किसने जीता है? दोस्तों इकहत्तरवीं मिस वर्ल्ड प्रतियोगिता का जो खिताब है ये चेक गणराज्य की क्रिस्टीना पिस्कोवा ने जीता है। इससे पहले सत्तरवीं मिस वर्ल्ड विजेता जो है ये कैरोलिना विलावस्का थी जो कि पोलैंड से बिलोंग करती थी। दोस्तों आपको ऐसा तो नहीं लग रहा है कि मैं बहुत ज़्यादा फास्ट पढ़ा रही हूँ। हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, Current Affairs का एक क्विक एंड फास्ट रिवीजन कर रहे हैं, एग्जाम से पहले वाली तैयारी कर रहे हैं, तो थोड़ा सा आप सपोर्ट करके चलें। चलिए हम बात कर लेते हैं मिस वर्ल्ड में भारत जो है इसने कब कब कैसा प्रदर्शन किया है। तो 1966 में रीता फारिया जो है ये भारत की पहली मिस वर्ल्ड बनी। इसके बाद में उन्नीस सौ चौरानवे में ऐश्वर्या राय भारत की दूसरी मिस वर्ल्ड बनती हैं और भारत की तीसरी मिस वर्ल्ड जो है ये डायना हेडन बनी थी उन्नीस सौ संतानवे में। इसके बाद में दो साल बाद 1999 में युक्ता मुखी जो है ये भारत की चौथी मिस वर्ल्ड बनी और इसके बाद अगले साल ही प्रियंका चोपड़ा जो है ये 2000 में भारत की पांचवी मिस वर्ल्ड बनी। इसके बाद में 17 साल के बाद मानुषी छिल्लर जो है ये 2017 में भारत की छठी मिस वर्ल्ड बनी थी। तो याद रखिएगा अब तक भारत से कितनी मिस वर्ल्ड बन चुकी हैं, छह मिस वर्ल्ड बन चुकी हैं। कब कब बनी है ये भी याद रखना है, यहाँ से एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछा जाता है। चलिए मिस वर्ल्ड की बात कर ली, अब यहीं पर मिस यूनिवर्स की भी बात कर लेते हैं। तो भारत से अब तक कुल तीन मिस यूनिवर्स बनी है। उन्नीस सौ चौरानवे में सुष्मिता सेन भारत की पहली मिस यूनिवर्स बनती हैं। इसके बाद में दोस्तों 2000 में लारा दत्ता आई और ये भारत की दूसरी मिस यूनिवर्स बनी। इसके बाद में 21 साल के बाद हरनाज कौर संधू जो है ये भारत की तीसरी मिस यूनिवर्स बनी थी। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत का पहला भूमिगत बिजली ट्रांसफार्मर कहाँ पर स्थापित किया गया? तो ये बेंगलुरु में स्थापित किया गया है। स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 में कौन सा शहर पहले स्थान पर रहा है? तो 23 की जो रिपोर्ट है ये वर्ष 2024 में आई है और इसमें इंदौर शहर जो है ये पहले स्थान पर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मालदीव के नए राष्ट्रपति कौन चुने गए हैं? मोहम्मद मुइज्जू। किस स्टेडियम में महान क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर की प्रतिमा का अनावरण किया गया है? तो दोस्तों अभी हाल ही में मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में सचिन तेंदुलकर की एक प्रतिमा का अनावरण किया गया है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, नीदरलैंड के सर्वोच्च सम्मान स्पिनोजा पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? दोस्तों स्पिनोजा पुरस्कार जो है ये दिया गया है डॉक्टर जोयिता गुप्ता के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत की पहली अंडर 23 महिला कुश्ती चैंपियन कौन बनी है? रितिका हुड्डा। और ये कहाँ से बिलोंग करती हैं? हरियाणा राज्य से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय सेना यानी कि इंडियन आर्मी में सूबेदार के पद पर पदोन्नत होने वाली पहली महिला कौन बनी है? तो दोस्तों पहली महिला सूबेदार बन गई हैं प्रीति रजक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतरिक्ष में जाने वाली पहली महिला अरब अंतरिक्ष यात्री कौन बनी है? तो दोस्तों रैयाना वरनावी जो है ये अंतरिक्ष में जाने वाली पहली अरब महिला अंतरिक्ष यात्री बन गई हैं। Next question, Dada Saheb Phalke international film festival award 2024 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसे दिया गया है? शाहरुख खान के लिए।
अब Dada Saheb Phalke international film festival award को हम डिस्कस कर लेते हैं तो सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार शाहरुख खान के लिए दिया गया है फिल्म जवान के लिए। इसके बाद में दोस्तों सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का जो पुरस्कार है ये रानी मुखर्जी को दिया गया मिसेस चटर्जी बनाम नॉर्वे मूवी के लिए। और इसके बाद में सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का जो अवार्ड है ये दिया गया संदीप रेड्डी बांगा के लिए फिल्म एनिमल के लिए। इसके बाद में सर्वश्रेष्ठ फिल्म जो है ये जवान बनी है। सर्वश्रेष्ठ फिल्म क्रिटिक्स का जो अवार्ड है ये ट्वेल्थ फेल मूवी के लिए दिया गया है। बहुत अच्छी इंस्पायरिंग मूवी है स्टूडेंट लाइफ के लिए, आप ज़रूर देखिएगा। सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय फीचर फिल्म जो है ये ओपेनहाइमर बनी है और फिल्म ऑफ द ईयर जो है ये Salaar part one ceasefire movie के लिए दिया गया है। इसके बाद में हम यहीं पर डिस्कस कर लेते हैं सतहत्तरवें बाफ्टा अवार्ड में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार किसे मिला है, तो एम्मा स्टोन के लिए दिया गया है। विजेताओं की पूरी सूची को डिस्कस करेंगे तो दोस्तों सतहत्तरवें बाफ्टा अवार्ड 2024 जो है इनका आयोजन ब्रिटेन के लंदन शहर में किया गया। सतहत्तरवां संस्करण है, नाम से ही समझ में आ रहा है। हम बात कर लेते हैं सर्वश्रेष्ठ अभिनेता जो है ये सिलियन मर्फी बने हैं, सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री एम्मा स्टोन, सर्वश्रेष्ठ निर्देशक जो है ये क्रिस्टोफर नोलन बने हैं। और इसके बाद में दोस्तों सर्वश्रेष्ठ फिल्म का जो अवार्ड है ये ओपेनहाइमर मूवी के लिए दिया गया है। इन सभी क्वेश्चन को हम डिटेल में बहुत अच्छे से साल भर पढ़ चुके हैं। अब दोस्तों हम इनका यहाँ पर एक क्विक एंड फास्ट रिवीजन कर रहे हैं। अगर आपको ये रिवीजन पसंद आ रहा हो, मेरी मेहनत पसंद आ रही हो तो प्लीज़ जल्दी से एक वीडियो को लाइक कर दें। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है उनहत्तरवें फिल्म फेयर पुरस्कार 2024 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का खिताब किसने जीता है? तो दोस्तों सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का जो खिताब है ये जीता है रणबीर कपूर ने फिल्म एनिमल के लिए। अब दोस्तों उनहत्तरवें फिल्म फेयर पुरस्कार की हम बात करते हैं तो सर्वश्रेष्ठ अभिनेता मैंने अभी बताया रणबीर कपूर बने हैं फिल्म एनिमल के लिए। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का जो पुरस्कार है ये आलिया भट्ट को दिया गया है रॉकी और रानी की प्रेम कहानी मूवी के लिए। और सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का जो अवार्ड है ये विधु विनोद चोपड़ा को दिया गया है ट्वेल्थ फेल मूवी के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत के रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी कि डीआरडीओ ने 1 जनवरी 2024 को अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? तो दोस्तों डीआरडीओ ने 1 जनवरी 2024 को अपना छियासठवां स्थापना दिवस मनाया है। डीआरडीओ जो है इसका full form defence research and development organisation होता है। हिंदी में इसको रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन कहा जाता है। इसकी जो स्थापना है ये वर्ष उन्नीस सौ अंठावन में की गई थी। मुख्यालय नई दिल्ली में है और अध्यक्ष कौन है वर्तमान में? तो ये समीर वी कामत है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की प्रबंध निदेशक कौन बनी है? क्रिस्टलिना जॉर्जीवा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? तो यानिक सिनर जो कि इटली से बिलोंग करते हैं, इन्होंने ऑस्ट्रेलियन ओपन 2024 में पुरुष एकल का खिताब जीत लिया है। इसके बाद में महिला एकल की बात करें तो महिला एकल का खिताब जीता है बेलारूस की एरिना सबालेंका ने। पुरुष डबल का इंपॉर्टेंट है क्योंकि पुरुष डबल का जो खिताब है ये ऑस्ट्रेलिया के मैथ्यू और भारत के रोहन बोपन्ना के द्वारा जीता गया है। महिला डबल्स का खिताब की भी हम बात कर लेते हैं तो महिला डबल्स का जो खिताब है ये ताइवान की सी सू बेई और बेल्जियम की एलिस मार्टेंस के द्वारा जीता गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तैंतीसवें नाटो शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहां पर किया गया? तो नाटो शिखर सम्मेलन 2023 का जो आयोजन है ये लिथुआनिया की राजधानी विलनियस में किया गया था। दोस्तों नाटो शिखर सम्मेलन 2022 यानी इससे प्रीवियस जो संस्करण है ये स्पेन में आयोजित किया गया था और आने वाला जो संस्करण है नाटो शिखर सम्मेलन का ये अमेरिका में 9 से लेकर 11 जुलाई 2024 को आयोजित किया जाएगा। बात हुई है नाटो की, तो इसका फुल फॉर्म होता है the North Atlantic Treaty Organisation, Hindi में इसके लिए उत्तरी एटलांटिक संधि संगठन कहा जाता है। इसकी स्थापना 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास में की गई थी। मुख्यालय बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स में है। वर्तमान में सदस्य देश कितने हैं? तो इसके 31 सदस्य देश हैं। 31वां सदस्य देश जो है ये हाल ही में फिनलैंड बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा में महिला आरक्षण बिल किस नाम से पेश किया गया? बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। अभी हाल ही में महिला आरक्षण बिल को लाया गया और इसे लोकसभा में नारी शक्ति वंदन अधिनियम के नाम से पेश किया गया। क्या है लोकसभा बिल? तो जो देश की लोकसभा और राज्य की विधानसभा है इसमें महिलाओं के लिए एक तिहाई यानी कि 33% का आरक्षण प्रदान करना ये महिला आरक्षण बिल है। और याद रखिएगा इसे क्या नाम दिया गया है? नारी शक्ति वंदन अधिनियम। नेक्स्ट क्वेश्चन, जाति आधारित गणना के आंकड़े जारी करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बन गया है? तो दोस्तों बिहार जो है इसने जातिगत आधारित अभी गणना की है और आंकड़ों को जारी किया और ऐसा करने वाला ये देश का पहला राज्य बन गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली एआई टीचर का नाम क्या है? तो भारत की पहली एआई टीचर का नाम है आयरिस। आयरिस जो है इसे केरल के तिरुवनंतपुरम में एक हायर सेकेंडरी स्कूल में लॉन्च किया गया है। इमेज आप यहाँ पर इसकी देख पा रहे होंगे। इसे फीमेल टीचर का लुक दिया गया है और इससे पहले अभी एक न्यूज़ एंकर भी आई थी, एआई न्यूज़ एंकर, इसका नाम क्या रखा गया था? तो याद रखिएगा इसका नाम लीसा रखा गया था। एआई टीचर जो है इसका नाम क्या रखा गया? तो इसका नाम आयरिस रखा गया है। लॉन्च कहाँ पर किया गया? तो केरल के तिरुवनंतपुरम में। Next question, ICC under 19 men's cricket world cup 2024 की विजेता टीम का नाम बताइए। तो दोस्तों ऑस्ट्रेलिया जो है इसने ICC under 19 men's cricket world cup 2024 का खिताब जीता है और इसने किसको हराया है? तो अपने देश भारत को हराया है। बात करते हैं आयोजन कहाँ पर किया गया था? दक्षिण अफ्रीका में। विजेता टीम रही है ऑस्ट्रेलिया की, तो ऑस्ट्रेलिया के कप्तान थे ह्यूज बीजमैन और उपविजेता टीम रही है भारत की। भारत की जो कप्तानी है ये उदय सहारन के द्वारा की गई थी। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत का दूसरा लोकपाल किसे नियुक्त किया गया? अजय माणिकराव खानविलकर के लिए। इससे पहले भारत के पहले लोकपाल या फिर इसे लोकपाल का अध्यक्ष भी कहा जाता है, तो ये पिनाकी चंद्र घोष बने थे। इनका कार्यकाल वर्ष 2019 से लेकर 22 तक था।
दूसरे लोकपाल अभी हाल ही में बने हैं अजय माणिकराव खानविलकर। लोकपाल की जो नियुक्ति है ये राष्ट्रपति जी के द्वारा की जाती है। वर्तमान में राष्ट्रपति कौन है? तो द्रौपदी मुर्मू है, जो कि देश की दूसरी महिला राष्ट्रपति हैं। पहली महिला राष्ट्रपति कौन थी? तो ये प्रतिभा देवी पाटिल थी। इस प्रकार के जीके के इजी क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं, तो ये भी आपको याद रखने हैं। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, ओडिशा के नए राज्यपाल कौन बने हैं? रघुवर दास। और हाल ही में त्रिपुरा के भी नए राज्यपाल बने थे, तो इनका नाम भी जान लीजिए, इंद्रसेना रेड्डी नल्लू, ये त्रिपुरा के नए राज्यपाल बने थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश की आतंकवाद निरोधक इकाई यानी कि राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड का प्रमुख किसे नियुक्त किया गया है? नलिन प्रभात के लिए। एनएसजी जो है इसका फुल फॉर्म होता है नेशनल सिक्योरिटी गार्ड, हिंदी में से राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड कहा जाता है। इसकी जो स्थापना है ये 1986 में हुई थी, मुख्यालय नई दिल्ली में है और प्रमुख किसे बनाया गया? नलिन प्रभात के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व स्नूकर चैंपियनशिप 2023 का खिताब किसने जीता है? बेल्जियम की लुका ब्रुसेल ने। आयोजन जो है प्रतियोगिता का ये इंग्लैंड में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में सशस्त्र सीमा बल यानी कि एसएसबी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? दलजीत सिंह चौधरी। इन्होंने रश्मि शुक्ला का स्थान लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ने से पहले हम एसएसबी की डिटेल को जान लेते हैं। तो एसएसबी यानी कि सशस्त्र सीमा बल, इसकी जो स्थापना है ये 20 दिसंबर 1963 को की गई थी। मुख्यालय नई दिल्ली में है और आदर्श वाक्य यानी कि जो मोटो है ये क्या है? सेवा, सुरक्षा और बंधुत्व यानी कि सर्विस, सिक्योरिटी एंड ब्रदरहुड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्षा मंत्रालय ने थल सेना का नया उप प्रमुख किसे नियुक्त किया है? उपेंद्र द्विवेदी के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय दूरसंचार नियामक प्राधिकरण यानी कि ट्राई का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो दोस्तों ट्राई के नए अध्यक्ष बन गए हैं अनिल कुमार लाहौटी। इमेज आप इनकी यहाँ पर देख पा रहे होंगे। अनिल कुमार लाहौटी जो है इससे पहले रेलवे बोर्ड के चेयरपर्सन और सीईओ बनाए गए थे। इनका स्थान ले लिया है वर्तमान में जया वर्मा सिन्हा ने और जया वर्मा सिन्हा रेलवे बोर्ड की नई चेयरपर्सन और पहली महिला सीईओ बनी है। अब हम बात करते हैं अनिल कुमार लाहौटी की, तो ये ट्राई के नए अध्यक्ष बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे लता मंगेशकर दीनानाथ पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया? अभिनेता रणदीप हुड्डा और अमिताभ बच्चन, इन दोनों को ही लता मंगेशकर दीनानाथ पुरस्कार 2024 प्रदान किया गया है। ये जो पुरस्कार है ये लता मंगेशकर की याद में शुरू किया गया वर्ष 2022 में। पहला पुरस्कार दिया गया था प्रधानमंत्री मोदी जी के लिए। इसके बाद में दूसरा पुरस्कार जो है 2023 में ये आशा भोसले के लिए दिया गया, जो कि लता मंगेशकर की छोटी बहन है। और ये तीसरा संस्करण है और तीसरा पुरस्कार जो है ये रणदीप हुड्डा और अमिताभ बच्चन इनको प्रदान किया गया है। तो पुरस्कार की हिस्ट्री भी आपको याद रख लेनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। जी ट्वेंटी वार्षिक शिखर सम्मेलन 2023 का आयोजन कहाँ पर किया गया? तो नई दिल्ली में किया गया है। जी ट्वेंटी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसका जो आयोजन है ये अपने भारत देश में किया गया था 2023 में।
तो संस्करण था अठारहवां, आयोजन किया गया भारत मंडपम नई दिल्ली में और अध्यक्षता की गई थी प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा। इसी दौरान जी ट्वेंटी का जो शेरपा है ये अमिताभ कांत के लिए बनाया गया था। इसके बाद में जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2024 जो है ये ब्राजील में आयोजित किया जाएगा, उन्नीसवां संस्करण होगा। और दोस्तों इससे पहले 2022 में जी ट्वेंटी का सत्रहवां संस्करण जो है ये इंडोनेशिया में आयोजित किया गया था। प्रीवियस भी आपसे पूछा जाएगा तो ये भी आपको याद रखना है। अब हम बात कर लेते हैं जब जी ट्वेंटी का आयोजन किया गया भारत में 2023 में, इसी समय जी ट्वेंटी का इक्कीसवां स्थायी सदस्य जो है ये अफ्रीकी यूनियन यानी कि अफ्रीकी संघ के लिए बनाया गया। ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट है। दोस्तों अफ्रीकी संघ जो है इसको हम डिस्कस कर लेंगे तो इसमें 55 देश शामिल हैं। ये एक संघ है 55 देशों का। इसकी स्थापना कब की गई थी? वर्ष 2002 में की गई थी और वर्तमान में इसका जो मुख्यालय है ये इथोपिया के अदीस अबाबा में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताइए। भारत का चौवनवा नया tiger reserve Veerangana Durgavati tiger reserve किस राज्य में स्थित है? तो दोस्तों वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व जो है ये मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। सभी इंपॉर्टेंट फैक्ट को हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। तो वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व मध्य प्रदेश के सागर, दमोह, नरसिंहपुर जिलों में फैला हुआ है। यह मध्य प्रदेश का सातवां और देश का चौवनवा टाइगर रिजर्व है। भारत का इससे पहले तिरपनवा टाइगर रिजर्व यानी कि जो बाघ अभ्यारण्य है ये रानीपुर टाइगर रिजर्व बना था जो कि उत्तर प्रदेश के चित्रकूट जिले में स्थित है। जिले का नाम भी आपको याद रखना है कहाँ पर है, उत्तर प्रदेश के चित्रकूट जिले में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताइए। झारखंड के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? चंपाई सोरेन। इसी क्रम में अभी कुछ और राज्य के भी मंत्री बने हैं, मुख्यमंत्री बने हैं नए, इनको डिस्कस कर लेते हैं हम। तो तेलंगाना के नए मुख्यमंत्री बने हैं कांग्रेस पार्टी के रेवंत रेड्डी। छत्तीसगढ़ के नए मुख्यमंत्री हैं विष्णुदेव शाह, ये बीजेपी पार्टी से हैं, यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी है। वहीं पर मध्य प्रदेश के नए मुख्यमंत्री बन गए हैं डॉक्टर मोहन यादव, ये भी बीजेपी पार्टी से है। राजस्थान के नए मुख्यमंत्री बने हैं भजन लाल शर्मा, ये भी भारतीय जनता पार्टी से हैं। और इसी के साथ में दोस्तों मिजोरम के नए मुख्यमंत्री बने हैं लाल दोहमा, जो कि जेडपीएम पार्टी से बिलोंग करते हैं। ये अभी हाल ही में बने नए मुख्यमंत्री थे। यहाँ से भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में क्रिएट किए जा सकते हैं। चलिए इसी क्रम में नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताइए। भारत के नए मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? तो दोस्तों भारत के नए मुख्य न्यायाधीश जो हैं ये बने हैं डी वाई चंद्रचूड़। ये पचासवें नंबर के मुख्य न्यायाधीश बने हैं अपने देश भारत के। सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कब हुई थी? 28 जनवरी 1950 को। कुल न्यायाधीशों की संख्या कितनी होती है सुप्रीम कोर्ट में? हर एग्जाम में क्वेश्चन ये पूछ लिया जाता है। तो वर्तमान में 34 यानी कि 33 धन एक है, एक मुख्य न्यायाधीश होते हैं और 33 अन्य न्यायाधीश होते हैं। इसके साथ में ही जान लीजिए भारत के पहले न्यायाधीश कौन थे? तो ये हीरालाल जे कानिया थे। Static Gk से ये क्वेश्चन बनता है।
और मुख्य न्यायाधीश जो है इनको शपथ कौन दिलाते हैं? तो राष्ट्रपति दिलाते हैं। और मुख्य न्यायाधीश अपना त्याग पत्र जो है ये भी राष्ट्रपति को ही सौंपते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताइए। फिक्की महिला संगठन यानी एफएलओ के नए राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में पदभार किसने संभाला है? जयश्री वर्मा ने। भारत के पहले दलित मुख्य सूचना आयुक्त यानी कि सीआईसी कौन बने हैं? तो ये हीरालाल सामरिया बने हैं, जो कि राजस्थान राज्य से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोवा के कर्नेल काजू को जीआई टैग प्रदान किया गया। इसे सोलहवीं शताब्दी में किसके द्वारा लाया गया था, जो अब एक बड़ा उद्योग बन चुका है? तो दोस्तों कर्नेल काजू जो है ये गोवा में पुर्तगालियों के द्वारा लाया गया था। पुर्तगाली ही सबसे पहले गोवा में आए थे और इन्होंने सबसे अंत तक यहाँ पर शासन किया है गोवा में। तो याद रखिएगा कर्नेल काजू जो है इसे हाल ही में जीआई टैग दिया गया है और ये पुर्तगालियों के द्वारा सोलहवीं शताब्दी में भारत लाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला तीर्थ स्थल जिसे कार्बन न्यूट्रल बनाने की योजना बनाई गई है, तो पहला कार्बन न्यूट्रल तीर्थ स्थल बनने वाला है मथुरा वृंदावन। ये कहाँ पर है? तो उत्तर प्रदेश में है। उत्तर प्रदेश सरकार ने वर्ष 2041 तक वृंदावन मथुरा तीर्थ स्थल को कार्बन न्यूट्रल बनाने की योजना बनाई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गंगा सागर मेला किस राज्य में आयोजित हुआ है? तो गंगा सागर मेला जो है ये पश्चिम बंगाल में आयोजित हुआ है। और दोस्तों इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखना है, जो गंगा सागर मेला है ये कुंभ मेले के बाद भारत का दूसरा सबसे बड़ा मेला है। सबसे बड़ा मेला कौन सा है? तो ये कुंभ मेला है। इसके बाद में दूसरा सबसे बड़ा मेला है गंगा सागर मेला। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, हुरून इंडिया रिच लिस्ट 2023 के अनुसार भारत के सबसे अमीर व्यक्ति कौन बने हैं? मुकेश अंबानी। ये रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन हैं। इसके बाद में दूसरे स्थान पर अडानी समूह के गौतम अडानी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वैज्ञानिकों ने दुनिया के आठवें महाद्वीप का नक्शा जारी किया है जिसका नाम है जीलैंडिया। दोस्तों अभी तक आपको पता था सात महाद्वीप थे, अब लेकिन आठवें महाद्वीप की खोज की गई है और इसका नक्शा जारी किया गया है। इसका नाम रखा गया है जीलैंडिया। हाल ही में वैज्ञानिकों ने दुनिया के आठवें नए महाद्वीप जो है इसकी खोज कर मैप जारी किया है। इस महाद्वीप का नाम जीलैंडिया रखा गया है और इसका चौरानवे प्रतिशत भाग जो है ये पानी के नीचे है, महज छह प्रतिशत भाग जो है ये पानी के ऊपर है। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, छठवें हिंद महासागर सम्मेलन की मेजबानी किस देश ने की है? बांग्लादेश ने। हिंद महासागर सम्मेलन 2023 जो है छठवां संस्करण था। आयोजन बांग्लादेश की राजधानी ढाका में किया गया 12 से 13 मई। अध्यक्षता की है पीएम शेख हसीना ने और इसका विषय रहा है विषय यानी कि हम थीम की बात कर रहे हैं तो इसकी जो थीम है ये रही है शांति, समृद्धि और भविष्य के लिए साझेदारी। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताइए, ग्यारहवां जैव ऊर्जा शिखर सम्मेलन 2023 कहाँ पर आयोजित हुआ है? राजधानी नई दिल्ली में।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में जारी वैश्विक नवाचार सूचकांक 2023 में भारत किस स्थान पर रहा है? चालीसवें नंबर पर। वैश्विक नवाचार सूचकांक की हम बात करते हैं तो इसे विश्व बौद्धिक संपदा संगठन यानी कि विपो के द्वारा जारी किया जाता है। 132 देश इसमें शामिल हुए थे, अपना देश भारत चालीसवें नंबर पर रहा है। टॉप तीन देश कौन से हैं? तो स्विट्जरलैंड पहले नंबर पर है, स्विट्जरलैंड दूसरे नंबर पर और यूएसए जो है ये तीसरे नंबर पर है। भारत की स्थिति चालीसवीं है। बीसीसीआई ने भारतीय महिला क्रिकेट टीम का मुख्य कोच किसे नियुक्त किया है? अमोल मजूमदार को, और ये पूर्व क्रिकेटर रह चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना के नए प्रमुख कौन बने हैं? दिनेश कुमार त्रिपाठी। इन्होंने आर हरि कुमार का स्थान लिया है, इनको रिप्लेस किया है। हमने बात की नौसेना प्रमुख की, अब हम जान लेते हैं थल सेना प्रमुख कौन है। तो ये मनोज पांडे हैं, ये उनतीसवें नंबर के प्रमुख हैं और वायुसेना प्रमुख जो हैं ये विवेक राम चौधरी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2024 में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? नौ पदक जीते हैं। बीसवीं एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2024 में भारतीय कुश्ती टीम ने नौ पदक जीते हैं, जिनमें से चार सिल्वर मेडल हैं और पांच ब्रॉन्ज मेडल हैं। आयोजन कहां पर किया गया था? किर्गिस्तान की राजधानी बिश्केक में। नेक्स्ट क्वेश्चन, तैंतीसवां सरस्वती सम्मान किसे दिया गया है? प्रभा वर्मा के लिए। प्रसिद्ध मलयालम कवि और लेखक हैं प्रभा वर्मा। इनको वर्ष 2023 के प्रतिष्ठित तैंतीसवें सरस्वती सम्मान के लिए चुना गया। इनके उपन्यास रौद्र सात्विकम के लिए। किस उपन्यास के लिए दिया गया है? रौद्र सात्विकम उपन्यास के लिए। इससे पहले दोस्तों बत्तीसवां सरस्वती सम्मान जो है ये 2022 में शिवशंकरी को दिया गया था, इनकी पुस्तक सूर्यवंशम के लिए। इनकी कृति भी पूछ ली जाती है, तो ये आपको बहुत अच्छे से याद रखनी है। और इकतीसवां सरस्वती सम्मान जो है ये 2021 में प्रोफेसर रामदरश मिश्र को दिया गया था, इनकी कविता संग्रह मैं तो यहाँ हूँ के लिए। दोस्तों प्रोफेसर रामदरश मिश्र जो हैं ये प्रसिद्ध हिंदी लेखक हैं, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनेस्को ने किस भारतीय शहर को संगीत का शहर घोषित किया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मध्य प्रदेश के ग्वालियर के लिए हाल ही में यूनेस्को के द्वारा संगीत का शहर घोषित किया गया है और पहला साहित्य का शहर इसी क्रम में घोषित किया गया है केरल के कोझिकोड के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश के सभी नागरिकों को संविधान, कानूनी अधिकारों और अपने कर्तव्यों के बारे में जागरूक करने के उद्देश्य से हाल ही में किसने हमारा संविधान हमारा सम्मान अभियान का उद्घाटन किया है? तो दोस्तों ये जो अभियान है इसका उद्घाटन किया गया है उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत सरकार ने सोलहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया है? अरविंद पनगड़िया के लिए। और दोस्तों अभी हाल ही में सोलहवें वित्त आयोग के सचिव भी नियुक्त किए गए हैं, इनका नाम है ऋत्विक रंजन पांडे। इससे पहले पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? N K Singh. Next question, हाल ही में 100 अरब डॉलर की संपत्ति हासिल करने वाली दुनिया की पहली महिला कौन बनी है? फ्रेंकोइस बेटनकोर्ट मेयर्स। दोस्तों फ्रेंकोइस बेटनकोर्ट मेयर्स जो है ये अब तक 100 अरब डॉलर की संपत्ति हासिल करने वाली दुनिया की पहली महिला बन गई हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक यानी सीसीपीआई इंडेक्स 2024 में भारत किस स्थान पर रहा है? तो भारत सातवें नंबर पर है।
पहला, दूसरा और तीसरा स्थान जो है ये खाली छोड़ा गया है क्योंकि अभी तक जलवायु के लिए किसी ने भी इतना अच्छा प्रदर्शन नहीं किया है। डेनमार्क चौथे नंबर पर, एस्टोनिया पांचवें नंबर पर और फिलीपींस देश जो है ये छठवें नंबर पर है। अपना देश भारत सातवें नंबर पर है। अगर 2023 की हम बात करें तो जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2023 में भारत आठवें नंबर पर था, 2024 में सातवें नंबर पर पहुंच गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसरो द्वारा भारत का दूसरा अंतरिक्ष केंद्र कहां पर स्थापित किया जाएगा? तो दोस्तों इसरो का पहला अंतरिक्ष केंद्र कहां पर है? तो ये श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश में है। दूसरा तमिलनाडु के कुलशेखरपट्टिनम में स्थापित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जनवरी 2024 में भारत का पहला सूर्य मिशन सफलतापूर्वक कक्षा में स्थापित हुआ है। इस मिशन का नाम क्या है? तो दोस्तों भारत के पहले सूर्य मिशन का नाम है आदित्य एल वन और याद रखिएगा इसे सितंबर 2023 में, कब? 2 सितंबर 2023 को प्रक्षेपित किया गया था और ये सफलतापूर्वक कक्षा में स्थापित हो चुका है और ये भारत का पहला सूर्य मिशन है। इसका नाम आदित्य एल वन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुगल गार्डन का नाम बदलकर अमृत उद्यान कर दिया गया है, यह कहाँ पर स्थित है? तो मुगल गार्डन जो है ये राष्ट्रपति भवन दिल्ली में स्थित है। इसका नाम बदल दिया गया है और इसका नाम बदलकर अब अमृत उद्यान कर दिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। पूर्ण डिजिटल बैंकिंग वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? तो पूर्ण डिजिटल बैंकिंग वाला भारत का पहला राज्य बना है केरल। अभी हाल ही में भारत में प्रथम से कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट को हम डिस्कस कर लेते हैं जहां से क्वेश्चन बन सकते हैं। तो भारत का पहला यूपीआई एटीएम किस कंपनी के द्वारा लॉन्च किया गया? जापान की हिताची पेमेंट कंपनी के द्वारा। भारत का पहला भूमिगत बिजली ट्रांसफार्मर कहां पर स्थापित किया गया है? तो इसे बेंगलुरु में स्थापित किया गया है। देश का पहली पहला टेलीकॉम सेंटर ऑफ एक्सीलेंस किस राज्य में बनाया जाएगा? उत्तर प्रदेश राज्य में। और दोस्तों चार रनवे वाला भारत का पहला हवाई अड्डा जो है ये इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा दिल्ली बन गया है। ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट थे जहां से क्वेश्चन बनने की प्रोबेबिलिटी समझ आती है। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, वैश्विक ऊर्जा पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? कौशिक राजशेखर के लिए। दोस्तों भारतीय मूल के प्रोफेसर हैं कौशिक राजशेखर, इनको वैश्विक ऊर्जा पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। एस्ट्रोनॉटिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया यानी कि ए आई ए एस आई द्वारा स्थापित आर्यभट्ट पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? पावुलरी सुब्बा राव के लिए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, प्रित्जर आर्किटेक्चर पुरस्कार 2024 किसे प्रदान किया गया? तो दोस्तों सबसे पहले जान लीजिए जो प्रित्जर आर्किटेक्चर पुरस्कार है ये आर्किटेक्ट के क्षेत्र का सर्वश्रेष्ठ पुरस्कार है। ये 2024 में दिया गया है रिकेन यामामोटो के लिए। इसी क्रम में गणित का सर्वोच्च सम्मान है एवेल अवार्ड। एवेल अवार्ड किसे दिया गया है? तो ये मिशेल टेलाग्रांड के लिए दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूटान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान the order of Druk Gyalpo प्राप्त करने वाले पहले विदेशी नेता कौन बने हैं? तो दोस्तों पहले विदेशी नेता जिन्हें भूटान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया गया है ये अपने देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं। बात हुई है भूटान की, तो इसकी राजधानी जान लीजिए थिम्पू है। मुद्रा है भूटानी नगुलट्रम, भारतीय रुपया। राजा है यहाँ के जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक और आधिकारिक यहाँ की भाषा जो है इसका नाम है जोंगखा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस भारतीय नेता को वर्ष 2023 में फिजी का सर्वोच्च सम्मान companion of the order of Fiji मिला है? तो दोस्तों फिजी का सर्वोच्च सम्मान जो है ये भी अपने देश के प्रधानमंत्री जी के लिए दिया गया है। और अभी हाल ही में प्रधानमंत्री को बहुत से अवार्ड दिए गए हैं जहां से क्वेश्चन बन सकते हैं, तो इनको हम एक एक करके डिस्कस कर लेते हैं। तो ग्रीस का सर्वोच्च सम्मान है grand cross of the order of honour, ये मोदी जी को दिया गया। फ्रांस का सर्वोच्च सम्मान the grand cross of the legion of honour, ये भी मोदी जी को दिया गया है। याद रखिएगा मोदी जी यह सम्मान पाने वाले यानी कि फ्रांस का सर्वोच्च सम्मान पाने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। इसी क्रम में जान लेते हैं मिस्र का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? ऑर्डर ऑफ नाइल है, ये भी मोदी जी को दिया गया। फिजी का सर्वोच्च सम्मान companion of the order of Fiji, Papua New Guinea का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार companion of the order of Logohu और पलाऊ गणराज्य का एवाकल अवार्ड, लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार 2023 और पहला लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार ये मोदी जी को दिए गए हैं अभी हाल ही में। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, असम वैभव 2024 सम्मान के लिए किसे चुना गया है? तो दोस्तों असम वैभव 2024 जो है ये दिया जाएगा रंजन गोगोई के लिए। ये पूर्व मुख्य न्यायाधीश रह चुके हैं। क्यों दिया जाएगा? तो कानून और न्याय में उनके योगदान के लिए दिया जाएगा। इससे पहले असम वैभव 2023 जो है ये डॉक्टर तपन सैकिया के लिए दिया गया था और इससे पूर्व की भी अगर हम बात कर लें तो 2022 का जो असम वैभव है ये दिया गया था उद्योगपति रतन टाटा के लिए। इनका नाम भी आप याद रख लीजिएगा। कोई भी अगर अवार्ड आपसे पूछा जाता है प्रीवियस तो आपसे क्वेश्चन एग्जाम में ज़रूर बनेगा। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, 2024 में कितने लोगों को देश के सर्वोच्च सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों भारत रत्न 2024 में 5 लोगों को दिया गया। पूर्व प्रधानमंत्री चौधरी चरण सिंह, पूर्व प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव, वैज्ञानिक एम एस स्वामीनाथन जिन्हें भारतीय हरित क्रांति का जनक कहा जाता है, कर्पूरी ठाकुर बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं और राजनेता लाल कृष्ण आडवाणी ये भारत के 7वें उप प्रधानमंत्री थे। इन 5 लोगों को यह अवार्ड दिया गया है। भारत रत्न सर्वोच्च सम्मान है ये देश का। 4 लोगों को मरणोपरांत दिया गया है और इन्हें जीवित दिया गया है, यह भी आप याद रखेंगे। चलिए इसी क्रम में नेक्स्ट क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, 2024 में कुल कितने लोगों को पद्म पुरस्कार दिए गए? तो दोस्तों पद्म पुरस्कार 134 लोगों को दिए गए हैं।
132 पुरस्कार दिए गए हैं 134 व्यक्तियों के लिए। कैसे? तो दो पद्म पुरस्कार जो है ये ड्यू कैटेगरी में दिए गए हैं, यानी कि दो व्यक्तियों को एक पुरस्कार। इसी प्रकार अन्य दो व्यक्तियों को एक पुरस्कार, तो चार व्यक्तियों को दो पुरस्कार और बाकी 130 व्यक्तियों को 130 पुरस्कार दिए गए। तो याद रखिएगा 132 पुरस्कार दिए गए हैं 134 लोगों के लिए। हम बात कर लेते हैं पद्म पुरस्कार 2023 जो है 132 लोगों के लिए दिया गया है। पर इनमें से पद्म विभूषण पाँच लोगों के लिए, पद्म भूषण सत्रह लोगों के लिए और पद्मश्री पुरस्कार जो है ये दिए गए हैं 110 लोगों के लिए। हम पद्म विभूषण को डिस्कस कर लेते हैं, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो पद्म विभूषण पुरस्कार वैजयंती माला बाली अभिनेत्री के लिए दिया गया है कला के क्षेत्र में। के चिरंजीवी अभिनेता को दिया गया है। एम वेंकैया नायडू जो कि पूर्व उपराष्ट्रपति रह चुके हैं। विंदेश्वर पाठक जो सुलभ इंटरनेशनल के संस्थापक हैं, इन्हें सामाजिक कार्य के लिए दिया गया है। और पद्मा सुब्रमण्यम ये भरतनाट्यम डांसर हैं, इन्हें कला के क्षेत्र में पद्म विभूषण पुरस्कार दिया गया है। ये पांचों इंपॉर्टेंट हैं, आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंठावनवें ज्ञानपीठ पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? दोस्तों अंठावनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार गुलजार और राम भद्राचार्य दोनों के लिए दिया गया है। दोस्तों इससे पहले संतावनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है ये प्रसिद्ध कोंकणी साहित्यकार दामोदर मोजो के लिए दिया गया था और इससे पहले छप्पनवा ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है ये नीलमणि फूकन के लिए दिया गया था। किसे? नीलमणि फूकन के लिए। ये प्रसिद्ध असमिया कवि थे, हाल ही में इनका निधन भी हो गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताइए। हाल ही में इकहत्तरवीं मिस वर्ल्ड 2023 का खिताब किसने जीता है? तो इकहत्तरवीं मिस वर्ल्ड जो है ये बनी है क्रिस्टीना पिस्कोवा, जो कि चेक गणराज्य से बिलोंग करती हैं। इन सभी क्वेश्चन को हम डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं, इसीलिए इनका एक क्विक एंड फास्ट रिवीजन है हम यहाँ पर कर रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताइए। तैंतीसवें व्यास सम्मान 2023 से किसे सम्मानित किया गया? पुष्पा भारती के लिए। पुष्पा भारती को यह सम्मान 2016 में प्रकाशित उनके संस्मरण यादें यादें और यादों के लिए दिया जाएगा। इससे पहले दोस्तों बत्तीसवां व्यास सम्मान जो है 2022 में हिंदी साहित्य के प्रसिद्ध लेखक डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी को दिया गया था इनके उपन्यास पागलखाना के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऑस्कर अवार्ड 2024 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड किसे मिला है? किलियन मर्फी के लिए। ऑस्कर अवार्ड 2024 की बात करते हैं तो इसकी शुरुआत ऑस्कर अवार्ड की ये की गई थी वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में। 2024 में इसका छियानवेवां संस्करण है। सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म जो है ये ओपेनहाइमर मूवी बनी है। सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का जो अवार्ड है ये किलियन मर्फी को दिया गया है ओपेनहाइमर मूवी के लिए। सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड दिया गया है एम्मा स्टोन के लिए पुअर थिंग्स मूवी के लिए। वहीं पर सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का जो अवार्ड है ये क्रिस्टोफर नोलन को दिया गया है ओपेनहाइमर मूवी के लिए। और सर्वश्रेष्ठ एनिमेटेड फीचर फिल्म का जो अवार्ड है ये दिया गया है the boy and the heroine movie के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताइए। हिंदी भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 के विजेता का नाम आपको बताना है। तो हिंदी भाषा के लिए जो साहित्य अकादमी पुरस्कार है ये संजीव के लिए दिया गया। प्रसिद्ध हिंदी उपन्यासकार हैं संजीव, इनको यह अवार्ड इनके उपन्यास मुझे पहचानो के लिए दिया गया है। संजीव जो है ये उत्तर प्रदेश के सुल्तानपुर के रहने वाले हैं। यूपी के कई सारे एग्जाम हैं, इस प्रकार के डीप क्वेश्चन पूछ ले जाते हैं। ये फेमस उपन्यासकार हैं, इनको अभी ये ये फलाना ठिकाना अवार्ड दिया गया था, ये कहाँ के रहने वाले हैं, इस प्रकार के क्वेश्चन एग्जाम में आजकल बनते हैं, तो आप याद रखेंगे। चलिए हम जान लेते हैं साहित्य अकादमी पुरस्कार के बारे में। तो दोस्तों साहित्य अकादमी पुरस्कार की स्थापना उन्नीस सौ चौवन में की गई थी। साहित्य अकादमी पुरस्कार आठवीं अनुसूची में शामिल बाईस भाषाओं के अलावा राजस्थानी और अंग्रेजी यानी कि कुल मिलाकर चौबीस भाषाओं में दिया जाता है। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था कितनी भाषाओं के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया जाता है, तो चौबीस भाषाओं के लिए। साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार दो हज़ार तेईस के विजेताओं की सूची को हम डिस्कस करेंगे। तो आपको पूरे चौबीस नहीं याद रखने हैं, सिर्फ आपको ये पांच याद रखने हैं, यहाँ से ही क्वेश्चन बनेगा। हिंदी के लिए दिया गया है संजीव को मुझे पहचानो उपन्यास का उपन्यास के लिए। अंग्रेजी के लिए दिया गया है नीलम सरन गौर के लिए। उर्दू के लिए दिया गया है सादिका नवाब सहीर के लिए। वहीं पर संस्कृत के लिए ये जो अवार्ड है अरुण रंजय मिश्र के लिए दिया गया है और मैथिली भाषा के लिए दिया गया है वासुकीनाथ झा के लिए। इनकी रचना और कृति जो है ये भी आपको याद रखनी है, यहाँ से भी क्वेश्चन बन जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फरवरी दो हज़ार चौबीस में जारी टॉम टॉम ट्रैफिक इंडेक्स दो हज़ार तेईस के अनुसार विश्व का सबसे अधिक भीड़ भाड़ वाला शहर कौन सा है? लंदन शहर है। इसी क्रम में इंपॉर्टेंट एक और क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। शिपरी की रिपोर्ट के अनुसार दो हज़ार तेईस में सर्वाधिक सैन्य खर्च करने वाला देश कौन सा बन गया है? तो सर्वाधिक सैन्य खर्च करने वाला देश जो है ये बन गया है अमेरिका। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में भारत के कितने नए वेटलैंड को वैश्विक रामसर स्थल का दर्जा मिला है जिससे इनकी संख्या बढ़कर अस्सी हो गई है? तो दोस्तों दो हज़ार चौबीस से पहले रामसर स्थल की जो संख्या है ये कितनी थी? पचहत्तर थी, सेवेंटी फाइव थी। पांच नए रामसर स्थल बनाए गए दो हज़ार चौबीस में, तो इनकी संख्या अस्सी हो गई है। इकतीस जनवरी दो हज़ार चौबीस को भारत के पांच नए वेटलैंड को वैश्विक रामसर स्थल का दर्जा दिया गया जिससे इनकी संख्या अस्सी हो गई है। ये पांच नए वेटलैंड कौन कौन से हैं तो इनको जान लेते हैं। तो अंक समुद्र पक्षी संरक्षण रिजर्व कर्नाटक में स्थित है। अघनाशिनी अभ्यारण्य ये भी कर्नाटक में स्थित है। मगदी केरे संरक्षण रिजर्व ये भी कर्नाटक में है। और कराईवेट्टी पक्षी अभ्यारण्य ये तमिलनाडु में है। और लॉन्गवुड शोला रिजर्व वन ये भी तमिलनाडु में है। ये पांच नए रामसर स्थल हैं जो अभी भारत में घोषित किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शिपरी की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया का सबसे बड़ा हथियार आयातक देश कौन सा बना है? तो दो हज़ार उन्नीस से लेकर दो हज़ार तेईस तक की अवधि में दुनिया का सबसे बड़ा हथियार आयातक देश जो है ये बन गया है भारत। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, जापान को पछाड़कर दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था का स्थान किस देश ने पाया है?
जापान तीसरे नंबर पर था। जापान को पछाड़कर जर्मनी जो है ये आगे निकल गया है और तीसरे नंबर पर पहुंच गया है। जापान चौथे नंबर पर हो गया है। दुनिया की पांच सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाले देश को डिस्कस करेंगे तो सबसे पहले नंबर पर आता है यूएसए, दूसरे नंबर पर चीन, तीसरे नंबर पर जर्मनी पहुंच गया है, जापान चौथे नंबर पर पहुंच गया है और अपना भारत देश जो है ये सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था के मामले में पांचवें स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2024 में भारत किस स्थान पर है? सातवें नंबर पर है। वुमेन्स प्रीमियर लीग यानी कि डब्ल्यूपीएल 2024 का खिताब किस टीम ने जीता है? रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु यानी कि आरसीबी ने वुमेन्स प्रीमियर लीग का दूसरा संस्करण अपने नाम कर लिया है। डब्ल्यूपीएल 2024 के फाइनल में रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु ने दिल्ली कैपिटल्स को आठ विकेट से हराया और यह खिताब अपने नाम कर लिया। इसी क्रम में ICC under 19 men's cricket world cup 2024 की विजेता टीम का नाम आपको बताना है। तो दोस्तों ऑस्ट्रेलिया जो है इसने ICC under 19 men's cricket world cup 2024 का खिताब टाइटल अपने नाम कर लिया। विजेता टीम रही है ये और आयोजन जो है ये दक्षिण अफ्रीका में किया गया था। विजेता टीम ऑस्ट्रेलिया की है। ऑस्ट्रेलिया के कप्तान कौन है? ह्यूज वीजमैन है और विजेता भारत रहा है और भारत के कप्तान थे उदय सहारन। ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है। Next question, cricket tournament Ranji trophy 2024 का खिताब किसने जीता है? विदर्भ टीम ने जीता है। राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप संतोष ट्रॉफी 2024 की विजेता टीम का नाम बताइए। दोस्तों संतोष ट्रॉफी 2024 जो है ये जीती है सर्विसेज की टीम ने। सर्विसेज ने फाइनल में गोवा को हराया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, महिला क्रिकेट में सबसे तेज गेंद फेंकने का रिकॉर्ड किस खिलाड़ी ने बनाया? तो दोस्तों अभी तक का सबसे तेज गेंद फेंकने का जो रिकॉर्ड है वुमेन्स कैटेगरी में ये बनाया है दक्षिण अफ्रीका की सबनीम इस्माइल ने। सबनीम इस्माइल कहाँ की है? दक्षिण अफ्रीका की महिला क्रिकेटर है और इन्होंने भारत में चल रहे डब्ल्यूपीएल के दौरान मुंबई इंडियंस टीम में खेलते हुए यह रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा गेंदबाज अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी में 150 विकेट लेने वाला विश्व का पहला गेंदबाज बन गया है? तो याद रखिएगा अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 150 विकेट लेने वाले गेंदबाज बन गए हैं टिम साउथी, ये न्यूजीलैंड के क्रिकेटर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रेंच ओपन 2024 में पुरुष युगल बैडमिंटन का खिताब किसने जीता है? सात्विक साईराज रंकीरेड्डी और चिराग शेट्टी की जोड़ी ने फ्रेंच ओपन 2024 में पुरुष युगल का खिताब जीता है। वहीं पर पुरुष एकल का जो खिताब है ये जीता है चीन के सी यू क्यू ने और महिला एकल का खिताब जीता है दक्षिण कोरिया की एन से यंग ने। चलिए इसी क्रम में नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, निशानेबाजी प्रतियोगिता आईएसएसएफ विश्व कप 2024 में किस देश ने पदक तालिका में शीर्ष स्थान हासिल किया है? तो पदक तालिका में शीर्ष स्थान हासिल किया है अपने देश भारत ने। निशानेबाजी प्रतियोगिता आईएसएसएफ विश्व कप 2024 का जो आयोजन है ये मिस्र की राजधानी काहिरा में किया गया था। पदक तालिका में पहले नंबर पर अपना भारत देश है। इसने कुल छह पदक जीते हैं, दो गोल्ड है, तीन सिल्वर और एक ब्रॉन्ज मेडल। स्वर्ण जीतने वाले विजेता कौन से हैं? तो दिव्यांश सिंह पवार, इन्होंने पुरुषों की 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में गोल्ड जीता है। और रिद्म सांगवन उज्जवल मलिक इनका नाम है, इन्होंने 10 मीटर एयर पिस्टल मिश्रित टीम स्पर्धा में यह पदक अपने नाम कर लिया है। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, भारतीय पैरालंपिक समिति यानी कि पीसीआई के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? देवेंद्र झाझरिया। इन्होंने दीपा मलिक को रिप्लेस किया है। दोस्तों देवेंद्र झाझरिया जो है ये भारतीय पैरालंपिक भाला फेंक खिलाड़ी हैं और यह राजस्थान से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे तीसरी बार एशियाई क्रिकेट परिषद यानी कि एसीसी का अध्यक्ष चुना गया है? जय शाह के लिए। और याद रखिएगा जय शाह जो है ये वर्तमान में बीसीसीआई के सचिव भी हैं। अब बात हुई है एसीसी की, तो इसका फुल फॉर्म होता है एशियन क्रिकेट काउंसिल यानी कि एशियाई क्रिकेट परिषद। इसकी स्थापना की गई थी उन्नीस सौ तिरासी में। मुख्यालय है श्रीलंका के कोलंबो में और इसका आदर्श वाक्य यानी कि जो मोटो है ये क्या है? Cricket for good. Next question, हाल ही में क्रिस्टोफर लक्सन ने किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है? क्रिस्टोफर लक्सन न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री बन गए हैं। दोस्तों इसी क्रम में एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, हाल ही में पाकिस्तान की पहली महिला मुख्यमंत्री कौन बनी है? तो दोस्तों पाकिस्तान की पहली महिला मुख्यमंत्री नहीं, पाकिस्तान की किसी प्रांत की पहली महिला मुख्यमंत्री बनी है मरियम नवाज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय पुरुष युगल जोड़ी का नाम बताइए। तो सात्विक साईराज रंकीरेड्डी और चिराग शेट्टी की जो जोड़ी है इसने बैडमिंटन एशिया चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश ने बिली जीन किंग कप 2023 जीता? कनाडा ने। बिली जीन किंग कप जो है ये अंतर्राष्ट्रीय टेनिस प्रतियोगिता है और इसे महिलाओं का टेनिस वर्ल्ड कप भी कहा जाता है। इसी प्रकार पुरुष क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 में प्लेयर ऑफ द टूर्नामेंट का अवार्ड किसने जीता है? तो ये भारतीय क्रिकेटर विराट कोहली ने जीता है। वहीं पर दोस्तों पुरुष क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 के फाइनल में प्लेयर ऑफ द मैच का जो अवार्ड है ये जीता है ऑस्ट्रेलिया के ट्रेविस हेड ने। इन्होंने फाइनल मैच में कुल एक सौ सैंतीस रन बनाकर ऑस्ट्रेलिया के लिए जीत दिलाई थी। इसी क्रम में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज को ही हम डिस्कस कर लेते हैं। तो पुरुष क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 में गोल्डन बैट अवार्ड जीता है विराट कोहली ने। गोल्डन बैट अवार्ड किसे दिया जाता है? तो पूरे टूर्नामेंट में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले क्रिकेटर को गोल्डन बैट अवार्ड दिया जाता है और विराट कोहली जो है इन्होंने पूरे टूर्नामेंट में सात सौ पैंसठ रन बनाए हैं। वहीं पर दोस्तों पुरुष क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 में गोल्डन बॉल अवार्ड किसने जीता है? तो गोल्डन बॉल अवार्ड किसे दिया जाता है? पूरे टूर्नामेंट में सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले क्रिकेटर को दिया जाता है। भारतीय क्रिकेटर मोहम्मद शमी ने गोल्डन बैट अवार्ड को जीता है। मोहम्मद शमी, मोहम्मद शमी जो है इन्होंने पूरे टूर्नामेंट में सबसे ज़्यादा 24 विकेट अपने नाम किए हैं। इसी क्रम में क्रिकेट वर्ल्ड कप में इतिहास का सबसे तेज शतक लगाने वाले खिलाड़ी कौन बने हैं? तो ये ऑस्ट्रेलिया के क्रिकेटर ग्लेन मैक्सवेल बने हैं। इन्होंने मात्र 40 गेंदों में अपना शतक पूरा किया है। 40 गेंदों में शतक यानी कि 100 रन पूरे किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक वर्ल्ड कप में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज कौन बने हैं? तो ये भी विराट कोहली बने हैं।
एक वर्ल्ड कप में सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले बल्लेबाज विराट कोहली बने हैं। इन्होंने 2023 में क्रिकेट वर्ल्ड कप में सात सौ पैंसठ रन बनाए हैं। इससे पहले यह रिकॉर्ड सचिन तेंदुलकर के नाम था। इन्होंने सात इन्होंने छः सौ तिहत्तर रन बनाए थे। ये करेक्ट कीजिएगा आप, छः सौ तेईस लिखा है, छः सौ तिहत्तर रन बनाए थे इन्होंने 2003 के वर्ल्ड कप में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस क्रिकेटर ने पचासवां वनडे शतक लगाकर सचिन तेंदुलकर का रिकॉर्ड तोड़ा है? तो दोस्तों बहुत सारे रिकॉर्ड ब्रेक किए हैं और नए नए रिकॉर्ड बनाए हैं विराट कोहली ने। Next question, ICC cricket world cup के इतिहास में टाइम आउट होने वाले दुनिया के पहले बल्लेबाज कौन बने हैं? तो श्रीलंका के क्रिकेटर एंजेला मैथ्यूज जो है ये अभी तक के इतिहास में आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप के इतिहास में टाइम आउट होने वाले दुनिया के पहले बल्लेबाज बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व की पहली चिकनगुनिया वैक्सीन को किस देश ने मंजूरी दी है? अमेरिका ने। इस वैक्सीन को नाम दिया गया है एक्सचिक और इसे फ्रांसीसी बायोटेक कंपनी वेलनिवा के द्वारा तैयार किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समान नागरिक संहिता को अपनाने वाला पहला भारतीय राज्य कौन सा बना है? उत्तराखंड बना है। हाल ही में ओडिशा विधानसभा की पहली महिला स्पीकर कौन बनी है? प्रमिला मलिक बनी है। देश के सबसे लंबे समुद्री पुल का नाम क्या है जिसका उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया? तो जितना लंबा पुल है इतना लंबा इसका नाम है। इस पुल का नाम है अटल बिहारी वाजपेयी सेवरी न्हावा शेवा अटल सेतु। शॉर्ट में इसको अटल सेतु ही कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भूटान के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? शेरिंग तोबगे। भूटान की बात हुई है तो इसकी राजधानी है थिम्पू। थिम्पू जो है ये भूटान का सबसे बड़ा शहर है। यहाँ की मुद्रा है भूटानी नगुल्ट्रम। राजा है जिग्मे खेसर नामग्याल वांगचुक और नए प्रधानमंत्री बने हैं शेरिंग तोबगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्रांस के सबसे कम उम्र के युवा और पहले समलैंगिक प्रधानमंत्री कौन बने हैं? ग्रेवियल अटल। फ्रांस की बात हुई है तो यहाँ की राजधानी पेरिस है, मुद्रा यूरो, प्रेसिडेंट है इमैनुअल मैक्रो और यहाँ के प्रधानमंत्री कौन है? ग्रेवियल अटल हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार द्वारा बुनियादी शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया है? तो उल्लास ऐप को लॉन्च किया गया है बुनियादी शिक्षा को बढ़ावा देने के उद्देश्य से। किसके द्वारा? केंद्र सरकार के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल 2023 की पदक तालिका में प्रथम स्थान पर कौन रहा है? महाराष्ट्र राज्य रहा है। महाराष्ट्र ने 80 गोल्ड मेडल जीते हैं, उनहत्तर सिल्वर मेडल, उन्यासी ब्रॉन्ज मेडल, इस प्रकार कुल 228 मेडल जीते गए हैं महाराष्ट्र के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, आईपीएल 2023 यानी कि इंडियन प्रीमियर लीग 2023 का खिताब किस टीम ने जीता है? चेन्नई सुपर किंग्स यानी कि सीएसके ने। दोस्तों चेन्नई सुपर किंग्स ने गुजरात टाइटंस को पांच विकेट से हराकर पांचवी बार आईपीएल का खिताब अपने नाम किया है। दोस्तों गुजरात टाइटंस जो है ये पिछली बार यानी कि 2022 की विजेता टीम थी और 2022 में पहली बार दो नई टीमें शामिल हुई थी और इस प्रकार से जो आईपीएल है ये 10 टीमों के साथ खेला गया था 2022 में, फिर 2023 में भी 10 टीमों के साथ खेला गया है और 2024 में भी 10 टीमों के साथ ही खेला जा रहा है।
हम बात कर लेते हैं विजेता टीम की, तो ये चेन्नई सुपर किंग्स बनी थी। इसके कप्तान महेंद्र सिंह धोनी थे। उप विजेता रही गुजरात टाइटंस, इसके कप्तान हार्दिक पांड्या थे। आयोजन भारत में किया गया। ऑरेंज कैप यानी कि सबसे ज़्यादा रन बनाने वाले को दिया जाता है ऑरेंज कैप, ये दिया गया गुजरात टाइटंस के खिलाड़ी शुभमन गिल के लिए। और पर्पल कैप का जो खिताब है ये मोस्ट विकेट यानी कि सबसे ज़्यादा विकेट लेने वाले क्रिकेटर को दिया जाता है, ये भी गुजरात टाइटंस के क्रिकेटर मोहम्मद शमी के लिए दिया गया है। इसी क्रम में नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, फीफा महिला विश्व कप 2023 का खिताब किसने जीता है? स्पेन ने जीता है। दोस्तों स्पेन ने इंग्लैंड को एक शून्य से हराकर पहली बार फीफा महिला कप का जो खिताब है ये अपने नाम किया है। आयोजन किया गया ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड में। संस्करण 2023 में नौवां था और गोल्डन बॉल अवार्ड जो है ये एटिना बोनमाटी के लिए दिया गया और गोल्डन बूट अवार्ड जो है ये दिया गया हिनाता मियाजावा के लिए। चलिए नेक्स्ट एंड लास्ट हमारा क्वेश्चन है, पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 का खिताब किस देश की टीम ने जीता है? जर्मनी ने। दोस्तों पुरुष हॉकी विश्व कप 2023 का फाइनल मुकाबला जो है ये भुवनेश्वर के कलिंगा स्टेडियम में जर्मनी और बेल्जियम के बीच में हुआ था। जर्मनी ने बेल्जियम को पेनल्टी शूटआउट में हराकर यह वर्ल्ड कप अपने नाम कर लिया। विजेता टीम रही है जर्मनी की, तो इसे गोल्ड मेडल दिया गया है। उप विजेता बेल्जियम है जिसने सिल्वर मेडल जीता है। अब बात करते हैं तीसरे नंबर पर कौन है, तो नीदरलैंड ब्रॉन्ज मेडल के साथ में तीसरे नंबर पर है। प्रतियोगिता का आयोजन किया गया था ओडिशा में और संस्करण इसका कौन सा था? पंद्रहवां संस्करण था। दोस्तों यहाँ पर हमने लास्ट ट्वेल्व मंथ के Current Affairs के मोस्ट इंपॉर्टेंट 120 क्वेश्चन को ही डिस्कस किया है। अगर इसी प्रकार से आप पूरे साल का Current Affairs पढ़ना चाहते हैं, एक साल से ज़्यादा, लगभग 16 महीने का Current Affairs पढ़ना चाहते हैं, तो आप हमारी e-book को बाय कर सकते हैं। इस e-book की लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है, या फिर आप एक नंबर नोट कीजिए छियानवे तीस बयासी चौरानवे चौंसठ, इस WhatsApp No पर कांटेक्ट करके आप e-book को तुरंत भी बाय कर सकते हैं व्हाट्सएप के थ्रू। हम आपको बता देते हैं, आप सभी की डिमांड पर सामान्य विज्ञान और रामबाण Static Gk की e-book को भी लॉन्च कर दिया गया है। बच्चे इन e-book को बाय करके अपनी तैयारी को और भी ज़्यादा बेहतरीन बना रहे हैं और अपने मन चाहे एग्जाम में सिलेक्शन ले रहे हैं। अगर आप भी अपना सपना पूरा करना चाहते हैं, अपने मम्मी पापा का सपना पूरा करना चाहते हैं, तो तुरंत e-book को बाय करके अपनी तैयारी को और भी ज़्यादा बेहतरीन बनाएं और अपने मनचाहे एग्जाम में सिलेक्शन लें। चलिए दोस्तों, अब आपके लिए एक चैलेंजिंग क्वेश्चन रखा गया है जिसका आंसर आप सभी को कमेंट सेक्शन में कमेंट करके देना है। क्वेश्चन है, सर्वाधिक मोबाइल स्पीड के मामले में दुनिया में शीर्ष पर कौन सा देश है? आपके लिए पांच ऑप्शन दिए गए हैं और इसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में कमेंट करके देना है। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छा लगा हो, मेरा पढ़ाना पसंद आया हो, मेरी मेहनत पसंद आई हो, मेरा ये क्विक एंड फास्ट रिवीजन आपको पसंद आया हो, तो प्लीज़ वीडियो को जल्दी से लाइक कर दें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने दोस्तों भाई बहनों के साथ। मैं अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम और सबसे पहले मिल सके। इसी प्रकार के मोर इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए आप हमारी प्ले लिस्ट को ज़रूर विजिट करें। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।